ओम श्री गणेशाय नम्हा इससे पहले के अध्याय में आपने जाना था कि किस प्रकार नंदिकेश्वर ने कार्तिके जी से साथ चलने को कहा जो कि क्रतिकाओं के पास थे श्री नारायन जी कहते हैं श्री क्रिश्न के वश में रहने वाला है क्योंकि वे दैव से परे हैं इसलिए संत लोग उन एश्वर इशाली परमात्मा का निरंतर भजन करते हैं अभिनाशी श्री क्रिश्न अपनी लीला से दैव को बढ़ाने और घटाने में समर्थ हैं उनका भग्त दैव के वशिपूत नहीं होता ऐसा निर्नित हैं इसलिए आप लोग इस दुख दायक मोह का परित्याग कीजिए और जो सुखदाता, मोक्षप्रत, सार सर्वस्व, जन्म मृत्यों के भई के विनाश करता परमनंत के जनक और मोह जाल के उच्छे दक हैं तथा ब्रह्मा विश्नु और शिव आदि सभी देवगन जिनका निरंतर भजन करते हैं उन गोविंद की भक्ति कीजिए इस भवसागर में मैं आप लोगों का कौन हूँ और आप लोग मेरी कौन है संसार, प्रवाकावे, सारक कर्म, फेन की तरह पुंजी भूत हो गया है वस्तुतावे किसी का नहीं है सयोग या वियोग ये सब इश्वर की इच्छा से ही है ऐसा कहकर एश्वर इशाली कार्तिके जी ने उन करतिकाओं को नमस्कार किया और फिर मन ही मन श्रीहरी का ध्यान करते हुए शंकर जी के पार्शदों के साथ यात्रा के लिए प्रस्थान किया इसी बीच उन्होंने एक उत्तम रत को देखा वह बहुमूर्ली रत्नों का बना हुआ था जिसे विश्व कर्मा जी ने बली भाती निर्मान किया था उसमें इस्थान इस्थान पर माने के और हीरे जड़े गए थे जिससे उसकी अपूर्व शोभा हो रही थी पारिजात पुश्पों की माला से वह सुशो भी था मणियों के दरपन और श्वेत चम्वरों से वह अत्यत उधासित हो रहा था उसका वेग मन के समान था और श्रेष्ट पार्षत उसे घेरे हुए थे उस रत को दिवी पारवती ने भीजा था उस रत पर कार्थिके जी को चड़ते देखकर क्रतिकाओं का हड़ते दुख से फटा जा रहा था दुख के मारे उनके केश खुलकर बिखर गए थे और वे पुत्रशोक से व्याकुल थी सहसा चेतना प्राप्थ होने पर अपने सामने इसकंदर था कार्थिके जी को देखकर वे अतिनत शोक के करण ठगी सी रह गई फिर वहीं भैवश उनमत की तरह कहने लगी हाए अब हम लोग क्या करें कहां चली जाएं बेटा हमारे आश्रे तो तुम ही हो इस समय तुम हम लोगों को छोड़कर कहां जा रहे हो ये तुम्हारे लिए धर्म संगत बात नहीं है हम लोगोंने बड़े स्नेश से तुम्हे पालप वुसा है इसलिए तुम धर्मानुसर हमारे पुत्र हो बहला उप्योग تم पुत्र मातरवर्गों का प्रित्याक कर दे ये भी कोई धर्म है ऐसा कहकर सभी क्रतिकाओं ने कार्टिकेजी को अपने सीने से लगा लिया और पुत्र वियोग जन्य दारुन दुख के कारण वे फिर से मूर्चित हो गई मुने फिर कुमार कार्टिकेजी ने आध्यात्मिक वचनों द्वारा उन्हें समझाया और फिर उनके द्वारा पार्शदों के साथ वे उस रत पर सवार हो गए मुने यात्राकाल में उन्होंने अपने सामने सांड, गजराज, घोडा, जलती हुई आग, भरा हुआ स्वन कलश, अनेक प्रकार के पके हुए फल पती, पुत्र से युक्त, इस्त्री, प्रदीप, उत्तम्मणी, मोती, पुष्प माला, मचली और चंदन इन मांगलिक वस्तों को बाए भाग में श्रंगाल, नकुल, कुम्ब और शुब दायक शबको और दक्षिन भाग में राजहंस, मयूर, खंजन, शुक, कोकिल, कबूतर, मांगलिक, चक्रवाग, कृष्णिसार, म्रग, सुर्भी और शुब पता का आधी को देखा उस समय नाना प्रकार के बाजों की मंगल ध्वनी सुनाई पढ़ने लगी हरी कीरतन और घंटा और शंक का शब्द होने लगा इस प्रकार मंगल शकुनों को देखते और सुनते हुए कार्तिके जी आनंद पूर्वक उस मन के समान वेगशाली रत के द्वारा क्षण मातर में ही अपने पिता के मंदिर में जा पहुँचे वहां के लास पर पहुँचकर वे अविनाशी वटवरक्ष के नीचे क्रतिकाओं और श्रेष्ट पार्षदों के साथ कुछ देर के लिए ठहर गए उस नगर के राजमार्ग बड़े मनहर थे उन पर चारों और पदमराग और इंद्र नील मणी जड़ी हुई थी समोह के समोह केले के खंबे गड़े वे थे जिन पर रेश्मी सूत में गुथे वे चंदन के पल्लवों की बंदनवार लटक रही थी वह पूंड कुम्भों से सुशोबित था उस पर चंदन मिश्रित जलका छड़काव किया गया था असंख्यों रत्न प्रदीपों और मणियों से उसकी विशेश सोभा हो रही थी वे सदा उत्सवों से व्याप्त हाथों में दूब और पुष्प लिये वे वंदियों और ब्रहमनों से यक्त तथा पती, पुत्रवती, साध्वी नारियों से समन्वित था समस्त मंगल कारे करके देवी पार्वती, लक्ष्मी जी, सरस्वती जी, दुर्गा, सावित्री, तुलसी, रती, अरुंधती, अहिल्या, दिती, सुंदरी तार, अधिती, शत्रूपा, शची, संध्या, रोहिनी, स्वाह, अनुसुया, संग्या, वरुनपत्नी, आकुती, प फिर देवगण मुनिसमुदाय, परवत, गंधर्व और किन्नर सब के सब आनंद मगन होकर कुमार के स्वागत में गए, महेश्वर भी तरह तरह के बाजों, रुद्रगणों, पार्शदों, भैरवों और छेत्र पालों के साथ वहां पधारे, फिर शक्तिधारी कार्तिके जी पार्वती जी को निकट देखकर हर्श गदगद हो गए, उस समय वे तुरंत ही रच से उतर पड़े और सिर जुगा कर उन्हें प्रणाम करने लगे, तब पार्वती जी ने कार्तिके को देखकर लक्ष्मी आदी देवियों, मुनी पत्नियों और शिव आदी सभी से यतन प पुर्वक परमभक्ती के साथ संभाशन किया, अर्थत वार्तालाब किया और उन्हें अपनी गोध में उठा कर विचूमने लगी, फिर शंकर जी, देवगण, परवत, शैलपत्नियों, पारवती जी, आदी देवियों तथा सभी मुनियों ने कार्तिके जी को शुभाशिर फिर कुमारगणों के साथ शिवभवन में आये, वहां सभा के मध्य में उन्होंने क्षिर सागर में शयन करने वाले भगवान विश्नु को देखा, वे रत्न आभुशनों से विभुशित होकर रत्न सिंगासन पर विराजमान थे, धर्म ब्रह्मा इंद्र चंद्रमा सोर अ अगनी वाईवादी देपता उन्हें घेरे वे थे, उनका मुख प्रसन था और उस पर थोड़ी थोड़ी मुस्कान की छठा चा रही थी, वे भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए कातर हो रहे थे, उन पर श्वेत चवर डुलाया जा रहा था, और देवेंद्र तथा मुन उनके स्तुती कर रहे थे, उन जगनात को देखकर कार्तिके जी के सरवांग में रोमांच हो आया, उन्होंने भक्ती भाव पूर्वक सिर जुका कर उन्हें प्रणाम किया, इसके बाद ब्रह्मा जी, धर्म, देवताओं और हर्शित मुनिवरों में प्रत्यक को प्रणाम कि फिर बारी-बारी से सबसे कुशल समचार पूछ कर वे एक रत्न सिंहासन पर जा बैठे, उस समय पार्वती जी सहित शंकर जी ने ब्रहमनों को बहुत सारा धन दान किया, श्री नारायन जी कहते हैं नारत, फिर जगदीश्वर विश्णु जी ने प्रसन मन से शुबमूर् के कार्तिके को एक रमनी सिंहासन पर बिठाया और कौतुकवश तरह-तरह के जांज मजीरे और यंत्रमय बाजे बजवाये, फिर अमूली रत्नों के बने हुए स्याकडु घड़ों से जो वेद मंत्रों द्वारा अभिशिक्त और संपुन तीर्थों के जल से भरे थे, कार् कार्तिके जी को प्रसन मंसे बहुमूली रत्नों द्वारा निर्मित की रीट दो मांगलिक बाजुबंद, अमूली रत्नों के बने हुए बहुत से आभूशन, अगनी में तपाकर शुद्ध किये हुए दो दिविवस्त्र, शीर सागर से उत्पन हुई कोस्तुब मनी और व विनाशनी विद्या प्रदान की, धर्म ने दिव्य धर्म बुद्धी और समस्त जीवों पर दया समर्पित की, शिवजी ने परमोतक्रिष्ट मृत्युन जय ग्यान, संपून शास्त्रों का ग्यान, निरंतर सुक प्रदान करने वाला परम मनुहर्तत्व ग्यान, ब्रह्म त्रिशूल, पिनाग, फरसा, शक्ति, पाश्युपतास्त्र, धानुश और संधान संगार के ग्यान सहित संगारास्त्र अर्पित किया, अनिस सभी देबतागणों ने भी अपनी अपनी शक्तियां और शुभाशिरवाद उन्हें प्रदान किया, इसके बाद सभी करके परंप्रेश्री हरी को मस्तक जुकाया फिर शंकर जी द्वारा सत्कृत होकर शेलराज हिमालय गणों सहित प्रेम पूर्वक वहां से विदा हुए इस प्रकार जो जो लोग वहां आये थे वे सभी आनंद पूर्वक प्रस्थान कर गए तब महेश्वर देवी पार्वती जी के साथ बड़े आनंद से वहां रहनी लगे कुछ समय बीतने के बाद शंकर जी ने पुनहा उन सभी देवों को बुला कर विवाः विधी के नुसार पुस्टी को महात्मा गणेश के हाथों समर्पित कर दिया इस प्रकार दोनों पुत्रों तथा गणों के साथ रहती वी पार्वती जी का मन बड़ा प्रसन था जब सभी देवता गणों द्वारा कार्तिके जी का विशेक कराय जा रहा था उस समय प्रजापती ने देव सेना को जो रतना भरनों से विभूशित परम विनीत उत्तम शीलवती मन को हरन करने वाली अतित सुन्दरी थी जिसे वि विकार मैंने देवताओं का समागम पार्वती जी को पुत्र प्रापती कुमार कार्तिके का अभिशेक उनका पूजन और विवहा तथा गणेश जी का विवहा ये सारा व्रतांत वर्णन कर दिया अब तुम्हारे मन में कौन सी अभिलाशा है फिर और क्या सुनना चाहते हो नारत जी ने पूछा महाभाग नारायन आप तो वेद विदांगों के पारगामी विद्वान हैं परमेश्वर मैं आपसे एक बहुत बड़े संदेह का समधान करना जाता हूँ प्रभो जो देवेश्वर महात्मा शंकर के पुत्र और विगनों के विनाशक है उन गड़ेश्वर के लिए जो विगन घटित हुआ उसका क्या कारण है जब परिपूर्णतम परात पर परमात्मा श्रीमान गोलोकनात स्वेम ही अपने अंश से पारवती जी के पुत्र होकर उत्पन हुए थे तब उन ग्रहा धिराज भगवान श्री कृष्ण के मस्तक का ग्रह की द्रिष्टी से कट जाना बड़े आश्चरी की बात है आप इस व्रतान को मुझे बदलाने की करपा कीजिए कि ऐसा क्यों और किस प्रकार हुआ श्री नारायन ने कहा हे ब्रामन विगनेश्वर का यह विगन जिस कारण से हुआ था उस प्राचे नितिहास को तुम सावधान होकर सुनो नारद एक समय की बात है भक्त वचल शंकर जी ने माली और सुमाली को मारने वाले सुरी पर बड़े क्रोध के साथ त्रिशूल से प्रहार किया वह शिप जी के समान तेजस्वी त्रिशूल अमोग था इसलिए उसकी चोट से सुरी की चेतना नस्ट हो गई और वे तुरंत ही रत से नीचे गिर पड़े जब कश्यप जी ने देखा कि मेरे पुत्र की आखे उपर को चड़ गई है और वे चेतना हीन हो गया है तब वे उसे चाती से लगा कर फूट फूट कर विलाप करने लगे उस समय सारे देवताओं में हाहाकार मच गया वे सभी भैभीत होकर जोर जोर से रोने लगे अंधकार चा जाने से सारा जगत अंधिभूत हो गया तब ब्रह्मा जी के पौत्र तपस्वी कश्यप जी जो प्रह्मतेज से प्रज्वलित हो रहे थे अपने पुत्र को प्रभाहीन देकर शिवजी को शाप देते भी बोले जिस प्रकार आज तुमारे त्रिशूल से मेरे पुत्र का वक्ष इस्थल विदीन हो गया है हे शिव उसी तरह तुमारे पुत्र का मस्तक भी कड़ जाएगा शिवजी आशुतोस तो है ही अथा छण मात्र में ही उनका क्रोध चला गया तब उन्होंने उसी क्षण ब्रह्म ज्यान ध्वारा सूरी को जीवित कर दिया फिर जो ब्रह्मा विष्णू और महेश के अंश से उत्पन है वे त्रिगुणात्मक भक्त वच्सल सूरी चेतना प्राप्त करके पिता के समक्ष खड़े हो गये फिर भक्ती पूरग पिता जी को तथा शंकर जी को प्रणाम किया साथ ही पिता द्वारा किये गए शंभू के शाप को जान कर वे कश्यप जी पर ही कुरुध हो गए जिससे उन्होंने अपने विषय को ग्रहन नहीं किया और कुरुध में आकर यों कहा कि इश्वर के बिना ये सब कुस तुछ अनित्य और नश्वर है इसलिए विद्वान को चाहिए कि वे मंगल कारक सत्य को छोड़ कर अमंगल की इच्छा कभी न करे इसलिए अब मैं विषय का परित्याग करके परमेश्वर श्री कृष्ण का भजन करूँगा यह सुनकर देवताओं ने ब्रह्मा जी को प्रेरित किया तब उन प्रभु ने शिग्रिता पूर्वक वहां पधार कर सूरी देव को समझाया और उन्हें इनके कारी पर नियुक्त किया फिर ब्रह्मा जी, शिवजी और कश्यप जी आनंद पूर्वक सूरी को आशिरवात देकर अपने अपने भवन को चले गए इधर सूरी भी अपनी राशी पर आरूर हो गए उसके बाद माली और सुमाली व्याधी ग्रिस्थ हो गए उनके शरीर में सफेद कोड हो गई जिससे सारा अंग गल गया, शक्ति जाती रही और प्रभाभी नस्ठ हो गई तब स्वयम ब्रह्माजी ने उन दोनों से कहा कि सूरी के कोप से ही तुम दोनों हत प्रभ हो गए हो और तुम्हारा शरीर भी गल गया है इसलिए तुम लोग सूरी का ही भजन करो फिर ब्रह्माजी उन दोनों को सूर्य देव का कवच, इस्तोत्र और पूजा की सारी विधी बतला कर ब्रहम लोग को चले गए फिर वे दोनों पुशकर में जाकर सूर्य देव का भजन करने लगे वे तीनों काल अर्था सुभा दोपहर शाम इसनान करके भक्ती पूर्वक उत्तम सूर्य मंत्र के जप में तरलीन हो गए फिर समय आनुसार सूर्य देव से वर्दान पाकर वे पुनहा अपने असली रूप में आ गए इस प्रकार नारत मैंने ये सारा व्रतांत वर्णन कर दिया अब और क्या सुनना चाहते हो तब नारत जी ने श्री नारायन मुनी से जो कुछ भी पूछा उसका वर्णन आप अगले अध्याई में सुनेंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लेस वीडियो को लाइक जरूर कीचेगा